Hello everyone, welcome to my channel. We will learn today Bihar सामान्य ज्ञान, bihar gk। आज हम लोग Bihar से जानेंगे Bihar में कला और संस्कृति। अगर आप Bpsc यानी bihar super TET की तैयारी कर रहे हैं 1 to 5, 6 to 8, 9 to 10 और 10+2 के लिए, तो बेशक ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। सो वीडियो को स्किप ना करें, पूरा पूरा वीडियो देखें और अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो हम लोग Bihar के आज वास्तुकला के बारे में जानेंगे। ये जो यूनिट होगा Bihar में कला और संस्कृति से होगा। कुम्हार यानी पटना में से एक मौर्यकालीन विशाल कक्ष संभवतः राजमहल का अवशेष मिला है, यानी कुम्रहार। इसका उच्चारण क्या होगा? कुम्रहार। पटना में, पटना से एक मौर्यकालीन विशाल कक्ष संभवतः राजमहल का अवशेष मिला है। मौर्यकालीन स्तंभ लेख में चार स्थानों लौरिया, नंदगढ़, लौरिया अरेराज पश्चिमी चंपारण में, रामपुरवा पूर्वी चंपारण में और बसाड़ ये वैशाली में स्थापित है। बसाड़ स्तंभ पर सिंह, रामपुरवा स्तंभ पर नटुआ बैल यानी साढ़ तथा लोरिया नंदगढ़ स्तंभ पर सिंह की आकृति उत्कीर्ण है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे। बसाड़ स्तंभ पर क्या सिंह का स्टेचू कह सकते हैं आप, जो रामपुरवा स्तंभ पर है बैल यानी साढ़, लौरिया नंदगढ़ स्तंभ पर है सिंह की आकृति उत्तीर्ण है। आप आगे जाने। ये चुनार के धूसर बलुआ पत्थर से निर्मित है। ये क्या है? चुनार के धूसर बलुआ पत्थर से निर्मित है तथा इन पर चमकीली पॉलिश भी की गई है। आप Bihar की वास्तुकला से परिचित हो रहे हैं। बराबर की पहाड़ियों यानी इस पर मैंने एक वीडियो बनाया था, पिछला मेरा जो वीडियो था उसे मैंने बराबर की पहाड़ियों का वर्णन किया है। बराबर की पहाड़ियां गया में अशोक एवं दशरथ द्वारा आजीवक संप्रदाय के लिए गुफाओं का निर्माण किया गया है। औदंतपुरी, नालंदा, विक्रमशिला महाविहार का निर्माण। औदंतपुरी भी एक विश्वविद्यालय था, नालंदा भी विश्वविद्यालय था और विक्रमशिला। नालंदा का गुप्त काल में स्थापना हुआ था, विक्रमशिला का धर्मपाल ने किया था।
सासाराम में शेरशाह का मकबरा और झील के मध्य अष्टकोणीय मकबरा अफगान स्थापत्य शैली का वर्णन किया गया है। सासाराम में किसका मकबरा है? तो शेरशाह का। और कैसा है मकबरा, ये क्वेश्चन पूछे जाता है आपके एग्जाम में। तो अष्टकोणीय मकबरा है, अफगान स्थापत्य कला शैली का इसमें वर्णन किया गया है। बेशक अब आगे जान लें। अब आता है मूर्ति कला। वास्तुकला से आप परिचित हो गए, अब मूर्ति कला के बारे में जानिए आप। पटना के दीदारगंज से प्राप्त यक्षी यानी स्त्री की मूर्ति मौर्यकालीन, भागलपुर के सुल्तानगंज से प्राप्त बुद्ध की ताम्र मूर्ति 223 सेंटीमीटर ऊंचाई गुप्तकालीन, वर्तमान में इंग्लैंड के बगिंग बर्मिंघम संग्रहालय में संरक्षित है। सोचिए, आप कल्पना कीजिए कि हम लोग का भागलपुर Bihar में सुल्तानगंज से प्राप्त बुद्ध की जो ताम्र मूर्ति है 223 सेंटीमीटर ऊंचाई है, ये गुप्तकालीन मूर्ति है। आज कहाँ पर है, किसके संग्रहालय में है? इंग्लैंड के बर्मिंघम संग्रहालय में संरक्षित है। यानी ये भारत में नहीं है, ये इंग्लैंड के संग्रहालय में है। पाल काल में तांबे और कांसे की मूर्तियों का निर्माण किया गया है। पाल काल में किस तरह के मूर्ति प्राप्त हुए हैं? तो तांबे और कांसे के। अधिकांश मूर्तियां बुद्ध और बौद्ध धर्म से प्रभावित हैं। धीमान एवं विटपाल विंतपाल ने कांस्य प्रतिमाओं के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। कुम्रहार से विभिन्न पशु पक्षी नर नारियों के मृण मूर्तियां भी मिली हैं। ठीक है, कुमार यानी पटना, कुम्रहार। अब Bihar के लोक नृत्य से आप परिचित हो जाए। कटघोड़वा लोक नृत्य है, लौंडा, करिया, झूमर, जोगीड़ा, पवड़िया, घोषिया, झिझिया और खेलनिन और विद्यापति और झरना। ये क्या है? Bihar के प्रमुख लोक नृत्य हैं। आज भी एक लोक नृत्य जो है यह काफी Bihar में लोकप्रिय है। इसके साथ Bihar में मैंने बहुत कुछ विदेशिया, जट जाटिन, डोमकच, समा चकेवा और कीर्तनिया, ये सब श्री कृष्ण की लीलाओं का वर्णन होता है। विदेशिया में भोजपुरी लोकप्रिय नृत्य है, पुरुषों द्वारा अभिनीत किया जाता है। डोमकच जो होता है घरेलू नाट्य महिलाओं द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। ओके, आपने यूनिट कंप्लीट कर ली। यदि आपको वीडियो पसंद आए अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो लाइक करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।